किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपके YouTube channel kisan parivar में। किसान भाइयों, आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ। किसान भाइयों, आज का हमारा जो विषय रहने वाला है वो है एक अच्छी ग्रोथ के लिए हमें किस तरीके से हमारे फार्म की केयर करना चाहिए और हम ऐसी क्या केयर करें कि जो हमारा फार्म है वो सर्दियों के सीजन में जब ग्रोथ रुक जाती है उस टाइम एक अच्छी ग्रोथ कैसे करें। ये सभी विषय आज हम हमारी वीडियो में कवर करेंगे। जो भी हमारे किसान भाई चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ शेयर करें। किसान भाइयों, जो भी किसान भाई अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, आप हमें WhatsApp पे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं और इस बारे में से रिलेटेड किसी भी किसान भाइयों को कुछ भी समस्या आती है, कुछ भी सुझाव आपके पास हैं तो आप हमसे WhatsApp पे शेयर कर सकते हैं। किसान भाइयों, ये हमारे सी वैरायटी है और इसको हम ऑर्गेनिक वे में कर रहे हैं और ये लगभग चौदह महीने का हमारा फार्म है। हमने लास्ट दिसंबर में इसको लगाया था, लगभग तेरह से चौदह महीने इसको हो रहे हैं और ये इसकी ग्रोथ रही है। एक हमने इसमें से छोटा मोटा हार्वेस्टिंग लिया है और इस बार के हार्वेस्टिंग सीजन की हमारी तैयारी चल रही है। फरवरी में हम इसकी फार्मिंग जो कि प्रॉपर वे में ऑर्गेनिक कर रहे हैं, इसमें हम फर्टिलाइज़र मेंटेन करेंगे ऑर्गेनिक वे में और फ्रूटिंग सीज़न की पूरी तैयारी हमारी फरवरी से स्टार्ट हो जाएगी। अभी हम किसान भाई, अभी हम अगर इस पे कुछ हमारा पूरा फोकस है तो वो है हमारे फार्म को सर्दी से बचाना और अच्छी ग्रोथ। जितनी अच्छी ग्रोथ होगी उतनी अच्छी कैनोपी बनेगी और फ्रूटिंग सीज़न में उतनी ही अच्छी आपको कहीं ना कहीं हार्वेस्टिंग मिलेगी। किसान भाइयों, अभी हमारा जो सबसे फोकस है वो है सर्दी से बचाना। इस बार सर्दी कुछ एक ज़्यादा है और अभी आप जिसे देख पा रहे हैं ये मॉर्निंग का व्यू है और जो लीफ है उसमें से कहीं ना कहीं ओस आपको दिख रहा होगा गिरता हुआ। किसान भाई, जो भी हमारे किसान भाई इस फार्मिंग को फर्स्ट टाइम कर रहे हैं वो प्रॉपर आप आपकी फार्म की केयर करें और अच्छे से इसकी देखभाल करें और जो भी आप इसमें एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसको पहले अच्छे से चेक करें कि आप सही जा रहे हैं। पहले छोटे से लेवल पे करके देखें, फिर इसको आगे बढ़ाएं। अब हम डिस्कस करते हैं कि हमें केयर के लिए क्या करना चाहिए। किसान भाइयों, एक अच्छी सक्सेसफुल फार्मिंग के लिए एक हेल्दी फार्म, एक हेल्दी हेल्दी प्लांट, एक हेल्दी फ्रूट्स की ज़रूरत होती है और वो आएगा आपके हेल्दी प्लांट से। आपका प्लांट जो है अच्छा हेल्दी होना चाहिए, स्वस्थ होना चाहिए, कोई भी डिसीज़ वगैरह उसमें ना हो या डिसीज़ ना हो वो ठीक है, बट उसकी ग्रोथ वगैरह नहीं रुकना चाहिए। कई हमारे प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें कोई भी यानी कि कोई भी डिसीज नहीं होता है, कोई भी बीमारी नहीं होती है, लेकिन वो अपनी ग्रोथ रोक लेता है। अगर पौधा अपनी ग्रोथ रोक लेगा तो आपका सीधा उस पर इफेक्ट पड़ेगा आपके फ्रूटिंग सीजन पे और आपकी आने वाली इनकम पे। तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। किसान भाइयों, नवंबर से लेके फरवरी तक हमारा जो सबसे मेन फोकस होता है वो होता है कि हमारे फार्म में ठंड का प्रकोप ना पड़े। ठंड से हमारे प्लांट डॉट आएंगे, येलो होंगे और फंगस। जैसे अभी आप देख पा रहे हैं हमारे कई जो प्लांट हैं उनकी जो लीफ है वो रेड हो रही है, बट हमारा जो मेच्योर लीफ है वो रेड नहीं हो रही, क्योंकि उनको उस एटमॉस्फेयर में उनको टाइम हो गया है, वो अपने आप को स्ट्रांग कर चुके हैं। तो किसान भाइयों, अभी आपको आपका जो फार्म है उसको बचाना है ठंड से, सर्दी से, जाड़े से। इसके लिए आपको टाइम टाइम पे ग्रीन मिरेकल का यूज़ करना है, आपका बेड प्रॉपर रखना है, मल्चिंग प्रॉपर करना है। और जैसे कि मैंने लास्ट एक वीडियो में आपसे डिस्कस किया था कि आप आपके फार्म के आसपास धुआं भी कर सकते हैं जिससे कि जाड़ा ना जमे। इन चीज़ों का ध्यान रखने के बाद trichoderma सोडोमोनास डालिए और एक प्रॉपर अच्छे फर्टिलाइजर को आपको यूज करना है। अभी अगर मार्केट में देखा जाए तो ग्रीन लीफ और न्यू लीफ दो फर्टिलाइजर हैं जिनमें सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारे फार्म को चाहिए होगा, आप वो यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद फर्टिलाइजर जैसे कि हम देने वाले हैं फरवरी, उसमें हम हमारी जो अभी प्लानिंग है वो है कि हम उसमें छोटी सी क्वांटिटी रखेंगे मुर्गी खाद, क्योंकि मुर्गी का खाद सिर्फ सर्दियों में दिया जाता है और फरवरी से कहीं ना कहीं सर्दी थोड़ी कम होने लगी, तो हम उसकी क्वांटिटी कम करेंगे। आप मुर्गी का खाद रखिए, आप गोबर का खाद रखिए, और इसमें हम नीम केक रखने वाले हैं, इसमें हम बॉन मील रखने वाले हैं, इसमें हम छोटी सी क्वांटिटी में सरसों की खली रखने वाले हैं और हम बर्मी कंपोस्ट इसमें रखने वाले हैं। ये सब आपको प्रॉपर करना है जिससे हमारे फ्रूटिंग सीजन की जो फर्टिलाइजर होंगे वो अभी हम मेंटेन करें। अगर किसी किसान भाइयों के फार्म की ग्रोथ नहीं हो रही है, ग्रोथ रुक गई है, तो उसमें आप टॉनिक का यूज़ करिए। टॉनिक में आप कई सारे टॉनिक्स हैं, बायोवीटा जिसे हम सजेस्ट करते हैं, आप ह्यूमिक एसिड दीजिए, जैब्रेलिक एसिड दीजिए, ये सारी चीज़ें आप प्रॉपर तरीके से अप्लाई कीजिए जिससे आपके फार्म में रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे। किसान भाइयों, पर्सनली मैं ये सजेस्ट करूंगा ह्यूमिक एसिड और बायोवीटा जो आप डालते हैं, ये आप अगर 15 डेज में एक बार रेगुलर भी देंगे तो चलेगा। आप जैब्रेलिक एसिड मंथ में दो मंथ में एक बार बना के डालिए। बाकी आप टॉनिक के लिए बहुत अच्छी ग्रोथ के लिए बायोवीटा एक अच्छा प्रोडक्ट है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। ह्यूमिक एसिड 12% यूज़ कर सकते हैं, और जो हम फंगस के लिए देते हैं trichoderma सोडोमोनास, वो आपको रेगुलर रखना है।
इस तरीके से आप आपकी फार्म की केयर करिए। डोज वगैरह हमने पहले भी बताए हैं, लेकिन फिर भी आपको अगर कंफ्यूजन आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, वहां से हम आपको प्रॉपर सारी डिटेल्स प्रोवाइड करा देंगे। तो किसान भाइयों, आज का विषय हमारा यही था। इस तरीके से आप आपके फार्म की केयर कीजिए, अच्छे से ध्यान रखिए और आपके प्लांट डीएक्टिव ना हो इस चीज़ पे आप फोकस कीजिए। जो भी किसान भाई चैनल पे फर्स्ट टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों के साथ शेयर करें। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। सभी किसान भाइयों को नमस्कार। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।